करोना महमारी से आज दुनिया भर में दहशत है आज दुनिया भर के वैक्यानिक इसकी वैक्सीन बनाने में चुटे है पर मेरी मौत की बचा एक ऐसी बिमारी बनने वाली थी जिसका इलाज इनसानी दिमाग कभी नहीं दोण पाया अब हम तुमसे डरने नहीं वाले समझे अच्छा तो हमारी बिल्ली हम पर ही पंजा मारे ही हमने कभी सोचा भी नहीं था हमें तुमसे ऐसे बात करनी पड़े ही हलो हलो नमस्कार आदाब प्राइम पेट्रोल सतर के आज के इस एपिसोड में मैं अनूफ सोनी आप सबकर स्वागत करता हूँ पूरी दुनिया पूरी मानव जाती इस कुरोना के संकट से जूज रही है लेकिन हमारा देश कुरोना के अलावा कई और वाइरिसे से भी जूज रहा है जिसे के अंद विश्वास पाकंड, जातीवाद, अन्याए, गरीवी और महिलाओं पर अत्याचार ये सब ऐसे वाइरिस हैं जो धीरे धीरे हमारे समाज को बिमार करते जा रहे है महिलाओं पर अत्याचार करने वाला वाइरिस जो कि सबसे खतरनाक वाइरिस है इसने महिलाओं के अस्तित्व को ही कटगरे मिला कर खाड़ा कर गिया है और इसी वाइरिस के कारण महिलाओं को आए दिन महिला होने की सजा भुगतनी पड़ती है आज का ये केस इसी वाइरिस से जुड़ी एक कहानी है कुसुम तुम ये चौका छोड़ो छोड़ो भीटा हम कर लेंगे साब जाओ तो मा लोगडाउन कुलने तब ओफिस तो जाना नी खुड़ी पैठे बैठे देखो कितने मोटे हो गये हम इसी बहाने घर का थोड़ा चूला चोका घर की साफ सफाई करेंगे न तो थोड़ा अनुभाव भी ले लेंगे क्या पता इसी बहाने थोड़ा सा वजन कम हो जाए हमारा अर ने लीचे बढ़ा कुसुम तुमारा तो पता नहीं थेकिनी लॉकड़ाउन खतम होते होते तक न हम घिसी बीटे किया बल जाएंगे कि कुरुना वायरस के चक्कर में तीन तीन बार कपड़े बढ़ता है अरे वीबी अप तेंशन तू लेती हो कोई बात नी आपका भी थोड़ावा तानों हम बाट लेंगे कभी कभी हम भी कपड़ाद हो जिया करेंगे ठीक है अरे अपने बढ़के भीजा कानू भो भी बाट लिजिए लोगडाउन से पहले तो काम लगा नी और बाने वाले समय में रोजगार के ना मारा मारी होने वाला है तो क्या किजिए महाराज का चमत का दिखाएंगे अरे पापा हम अपना कुंडली देख रहे है और इंडिया का भी इतंबर 2020 में इंडिया बूम है देश चमकेगा और हम भी चमकेंगे देख लीजेगा आप पापा हम अभी आते हैं हाँ तुम हमको डर के फोन के हो या हमको डराने को फोन के हो डारलिंग कैसी बाते कर रही हो यह मीठी मीठी बाते ना तो करो ही मत हम से हम तुमको अपना प्यार जाहिर करने के लिए फोन किये और तुम वाइदन्स पर उत्तराई हो तुम पर भरोसा ही नहीं रहा अरे क्यों पात का बतंगड बना रही हो नहीं था टाइम इसलिए नहीं किये कॉल अच्छा हमारी बात सब्सकान हमने तुम्हें अभी इमेर भेज देंगे ठीक है ओके बाई किससे बात करें थी कुछ नहीं बहिया वो हमारी कलीक का फोन था ओफिस के कुछ काम से फोन किया था अच्छा हां तो वर्क फ्रॉम हां बहिया यह अनुभोवी बड़े कमाल का होता है अगर आपका जोब होता तो आपको भी पता चलता कुसूम हां अर तुम्हारा वर्क फरम होम चल रहा है न तो कहां जाने की तैयारी में हो मम्मी वर्क फरम होम तुमारा तभ होगा न जब हमारा लैपटॉप चार्ज होगा और हमारा चार्जर खराब हो चुका है यही पास में मारूफ गंच में हमारी एक सहेवी रहती है हम तुरंट उससे चार्जर लेकर आ जाएंगे. अच्छा तो ध्यान से जाना, अज जल्दी काम खुतम करके सिधे घर आना. जी ममी, तुरंट आ जाएंगे. अच्छा आ हुआ मैडम, कोई समस्या है तो हमको बताईए ना. हलो? हाँ, शीतल लीदी, वो हमारी स्कूटी खराब हो गई है. स्कूटी खराब हो गई? अच्छा, अभी कहा हो तुम? वो, यहाँ, अनिसाबाद की हाँ पर. पर कुसम, तुम तो मारूफगन जाने वाली थी ना? तुमारी स्कूटी अनिसाबाद में कैसे खराब हो गई? वो हमको, हमको फुलवारी शरीफ में दो मिनिट का काम था. सोचा, वो भी लिपटा ले. और वैसे भी, अभी लॉकडाउन के चलते, कई भार जाना तो होता ही नहीं है. तो बबलू भाईया है न, वो तुमारे पीछे ही निकले थे. एक बर उनको फोन करो, क्या पता वो तुमारे आसपास ही हो? बबलू भाईया, हमारे पीछे निकले थे. हाँ, अच्छा तुम रुको, हम बबलू भाईया को फोन करके बोलते हैं, वो तुमें अनी साबाद से पिक कर लेंगे. हाँ, ठीक है, चलेगा. इतना देर हो गया, अंधेरा होने चाह रहा है. नुशुम, का फोन लग रहा है, ना बबलू का फोन लग रहा है, हमको चींता हो रहा है. घले मोहला पुरा सून हो गया है. ibly фак, मंबी घब रहा है मत? उन दुनों को बाटरी है, अन दुनों का बैटरी है कि साथ ये कन्दूं गतम हो जाएगा. हाँ हमको कुछ ठीक नहीं नग रहा है हम्रा मन गढ़ा रहा हम्रा दुन बच्चा ठीक है कि नहीं अब इस लोग डाउन में साधन भी नहीं है कैसे खुजने जाए उनको शंकर का बेटा मन तो उसके बास बाइक है ना हाँ तुम अपनी ममे का ख्याल रखो ठीक है और अगर वह वापीस आजया है तो हमको फोन करना जी पपा प्राइब अप्राइब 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 कोरोना वाइरस की पहले लॉकडाउन की रात में जब पूरे देश में कर्फ्यू था तब एक परिवार के दो भाई बेहन उसुम और बबलू लापता थे उनके पिता रामनाथ उनको ढूनने की नाकाम कुशिश कर रहे थे और उनकी मा दुर्गा और बेहन शीतल सकते में थे और सुभा होते होते पुलिस भी बबलू और कुसुम की तलाश में चुट गई जब आप लोग को मालूम है कि सेर में लॉकडाउन लगा हुआ है बाहर नहीं निकलना है तो कुसुम को रुखना चेह था ना सर वो खुसुम के लैपटाप का चारज़र खराब हो गया था वो मारूफ गंज अपनी सहीली से चारजर लेने के लिए ही गई थी किस है इली सिंग। यह तो हम नहीं जानते हैं। यही बात हम भी कुसम से फोन पर पूछे थे। पर कुसम तुम तुम तो मारूफ गंज आने वाली थी ना। तुमारी स्कूटी यह आनीसाबात में कैसे खराब हो गई। वो हमको फुलवारी शरीफ में दो मिनिट का कान था, सोचा अब भो भी लिप्टा ले अच्छा तुम रुको, हम बबलु भाईया को फोन करके बोलते हैं, वो तुम्हें अनीसाबाद से पिक कर लेंगे हाँ ठीक है, चलेगा हलो, अरे का आपत है शितल, काए फोन कर रही हो भाया वो कुसुम का स्कूटी है ना, अनीसाबाद में खराब हो गया है, आप उसको पिक कर लेंगे तो यहाँ बबलु अनीसाबाद में कुसुम से मिला था सर हमको नहीं मालूम, हमने जब दुबारा फोन किया तो दोनों का फोन स्षोफ आरा था कुसुम भुलवारी सरीफ किस से ले गई थी यह तो वो नहीं बताई थी हमको कहीं ऐसा तो नहीं कि कुसुम आप लोगों से चच चुपा रही हो वो सकता है कुसुम का किसी लड़के साथ अफेर चल रहा हो यह क्या भोल रहा है साब? अमारी कुसुम ऐसी नहीं है सर वहाँ पर एक फीमेल का सैंडल में जा है उस पर खून के दब्बे भी है और यह सर यह देखिए सर यह तो कुसुम को इस अंडल है माना के सबूत मिला है लेकिन कुसुम का स्कूटी यहां पर खराब हुआ था तो क्या कुसुम स्कूटी समेथ गाइब होगी? और उसका भाई बबलू वो बाईक समेथ गाइब है ऐसे कई सवाल थे जिनके जवाब कुसुम और बबलू के घरवालों से भी नहीं मिले थे जैसे के कुसुम घर से निकली थी मारूफ गंज आने का कहकर यही पास में मारूफ गंज में हमारी एक सहेली रहती है हम तुरंत उससे चाजर लेकर आ जाएंगी तो क्या मारूफ गंज में कुसुम की कोई सहेली थी या पर घर से बाहर निकलने के लिए उसने अपने परिवार वालों से जूट बोला था हमको फुलवारी शरीब में दो मिनित का कान था तो फुलवारी शरीफ में ऐसा कौन था जिससे कुसुम मिलने वाली थी? और सवाल ये भी था कि क्या उस शाम कुसुम और बबलू मिले थे? और अगर मिले थे तो फिर गायब कहा हो गया? और अगर नहीं मिले थे तो उनके इस तरह से अचानक गायब हो जाने के पीछे आखर क्या कहानी थी? सवाल कई थे और जवाब ढूनने के लिए मारूफ गन से लेकर भुलवारी शरीफ और अनीसाबाद के कई अलाकों में च्छान बिन शुरू की गई कुसुम और बबलू के दोस्तों, पडोसियों और रिष्टेदारों से भी सवाल जवाब किये जा रहे हैं मैं कमी सरू कमी सर यह हमारे थाने के ऑफीसर और कॉंस्टेबल का फिटनेस रिपोर्ट अल गुट? यस सरू अच्छा, तुम यो भाई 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 के मिसिंग के इसको इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं सर हमारे टिप में इन्वेस्टिगेशन कर रही है हमारे साब से भाई में कुछ गड़ बड़ है सर तो मैं अधिशनल टीम के जरूरूत हो है? नहीं सर फिर भी यह जरूरत हो, बता देना सर, मामली केस है वैसे भी लॉगड़ून में अपको जादा बड़ी टीम का रहा होते है क्यो कर रहा है सर, दीम सर के पच जाने के टाइम होगा हमारे सब्सक्राइब कि बबलू भाया काफे गुस्यल है लेकिन वो हमको और कुसम को लेके काफे प्रोटेक्टिव भी है यानि बहने कहां जा रही है किसे मिल रही है इससे पर नजर रखते थे तो ही कहने ना हाँ सर सर, एक बात और बताना था उस दिन हमने भाया को किसी से फोन पे बात करते सुना था बबलू से मिलने का वज़ा मत पूचा कर समझा चला आके मिल किसी को पीटने का प्लान बना है इस लागडाउन में दारो का इंतिजाम भी करेंगे तुमारे लिए आजा आपको तो यह नहीं पता कि कुसम मारूफ गंज किस से मिलने गई थी या फुलवारी शरीव किस से मिलने जा रही थी और आप बता रही है कि बबलू किसी को पीटने के लिए गया था तब इसका क्या साज़े हम कि कुसम ने बबलू को गाइब कर दिया कि बबलू ने कुसुं को गायब कर दिया बच किजिए सर हमारा बेटा बेटी दू दिन से गायब है आप कुछों बोले जा रहे हैं यह नहीं कि हमारा बच्चा लोका आप खोजे डूडे कि काई कुणाल में शीतल के बयान के बाद पुलिस बबलू को जानने वाले हर दोस्त हर जानकार से मिल रही है और फिर भाई बहन के कॉल रिकॉर्ड में नए समीकरन सामने आए सर बबलू के दोस्तों से यह नहीं पता चल रहा है कि वो उस शाम किसको पीटने वाला था लेकिन सर बबलू और कुसुम दोनों के फोन उस शाम अनिसाबाद में एक साथ ही बंद हुए थे यानि दोनों भाई बहन उस शाम मिले होंगे लेकिन सर दोनों भाई बहन के एक साथ गायब होने की कहानी कुछ समझ में नहीं आ रहे और सर कुसुम के कॉल रिकॉर्ड में एक सस्पीशियस नंबर भी मिला है, जो उस शाम फुलवारी शरीफ में ही एक्टिव था, और उसकी बहन ने बताया कि वो उस शाम फुलवारी शरीफ में किसी से मिलने वाली भी थी, किसका नंबर है, सर नंबर 980, सर ये नंबर मनेर के पहलिए सर और उस ही शाम से बंद हैं किस्म रृबी दोनों चाहशित क्या हुए है सर लाहा हम किसी कुस्म बबलो को नहीं जानते लाह जानते नहीं हो तो कुस्म को फूल करते हैं सर जब जानते नहीं तो हम क्यों फूल करेंगे सर ये तख Congressband इसम जागर आए किस्म से कई आप लोगों ने बताया कि कुसुम का किसी के साथ अफेर नहीं ता लेकिन कुसुम लगा ता इस नमन नाम के लड़के के साथ फोन पे टच में तो आप लोग जानते हैं इस लड़के को नहीं सार हम नहीं जानते हैं सर जी वो नमन तो वहीं का वहीं पर है इस लड़के के टेटेल निकालों जी सर पर सर ये भी तो हो सकता है कि वो सच बोल रहा हो और कोई और हो जो उस फोन नंबर का गलत इस्सेमाल कुसुम को फुसलाने के रादे से कर रहा हो लेकिन हमें बबल सर अनीसाबाद में जंगल के पास एक लड़की के लाश मिली है सर बहुत ही बुटल मड़र ओसकता है कि लड़की के साथ रेप स्कोड़े मिली नहीं सर और सर बबलू कभी कुछ पता नहीं चल रहा है सर और सकता है कि बबलू इसी को उमार के माध गया है कुसुम की भीरवालों को छिनाट के लिए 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 लाज का चाहरा पेचानना काफी मुश्किल है लेकिन हमें बॉडी पर ये कपड़े मिलें क्या ये कपड़े कुसुम के? हुआ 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 है हुआ है हुआ हुआ मैडम कोछ अमस्या है तो हमको बताईये न येस ब्रदर आलोक, what happened? अरे अभी हम न्यूस में पड़े हैं, उसका फोटो भी देखें, वही इस कूटी वाली लड़की का मरडर हुआ है इका ट्रेजिक हो गया, तुम रुखो हम अभी चिंटु को कॉन्फरेंस पर लेते हैं, एक मिट रुखो का? उस कुटी वाली लड़की का मरडर हो गया? अभी कौन मारा भे उसको? भाई, हम्रे तो रोंटे खड़े हो गई बात को समकर, मानो कल की बात है, जब हम उसे देखे थे सामने अब भूल जाओ, भूल जाओ भाई, अगर हम गल्ती से भी किसी को कह दियें कि हम उस लड़की को देखे थे, तो हमारा सनी मंगल सब खराब हो जाएगा, का समझे है? सही बोले आलोक, भी ऐसा ना हो जाए, पुलीस हमी पर इलजाम डाल दे सर, हम लोगों को तो लग रहा था कि कुसुम का रेप हुआ होगा, लेकिन सर, पोस्ट मॉड़म रिपोर्ट ने तो कहानी बदल के रख दी क्रिमिनल बहुत सातिर है हरिस, वो दिखाना चाह रहा है कि जैसे रेप हुआ, लेकिन रिपोर्ट से साफ है कि यह मडर केसा है, और फिलाल गुनागार, सिर्फ बबलू ने जरा रहा है जिस पोस्ट मॉटम रिपोर्ट के आधार पर पुलिस अपना अगला कदम उठाने वाली थी, अब उसी पोस्ट मॉटम रिपोर्ट पर सवाल उठा दिये गए थी कुसुम के घर वालों ने पुलिस टेशन के सामने प्रदर्शन करना शुरू कर दिया था यो, यो। यो, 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 यो! श़ांत हो जाईये शँन का बूस्ट मॉटम कुराने सेरिपोर्ट बदल नहीं आए गा यो और मीडिया इसमुद्ध को लगातार रिपोर्ट करण था जिसके बाद थाने के सीनियर पुलिस ओफिसर को इस केस का संग्यान लेना पड़ा जो उस वक्त लॉक्डाउन से संबंदित जूटी में व्यस्त थे साब हमको आपसे आजवसन चाहिए कि पोस्माटम दो आरा होगा और हमारे बेटे को ठीक से ढूंड़ा जाएगा आपको यकीन दिलाता हूं कानून के दारे में रहेकर जो कारवी बंती हम करेंगे ठीक है अब बीड़ा बाइए अब बीड़ा बाइए चलिए अटे आप दो डड़की के चाना में कुसों उसका दोबारा से पोस्मांटम गरवाना होगा अरिश वरीग सब्सक्राव पश्माटम के लिबए जबाए साफ और वो लड़की कुसम उश दिन पोलवारी शरीफ में जिस लड़के से मिलने जा रही थी वह नमनवस्ती ही था सर वो कुछ दूसरा ही लगता है क्योंकि नमनों अस्थी के खिलाफ हमें कुछ नहीं मिला है और नमन लगातार कह रहा है कि वो नमबर उसके नाम पे रेजिस्टर्ट तो है लेकिन उससे वो इस्तिमाल नहीं करता है तो इस नमबर के कॉल रिकॉर्ट सर निकलो है होंगे सर टेलीकॉम कंपनी में रिक्वेस्ट भेजे है लेकिन अभी तक आया नहीं है लोगडाउन कवजे से लेकिन सर हमें बबलु पे जादा सके जब तक सुबूत ना नहों कोई भी एंगल महज एक थियोरी होता है उसे तक ये केस सौल नहीं हो जादा तब तक हम ड्यूटी पर ही रहते हैं अरे नहीं दिनेश आपने बहुत योगदान दिया है और बाकी टीम है ना हम संभाल लेंगे आप आराम कीजिए थांक यू सर अरे बात इदी आज बड़ी कमाल लग रही हो एसी चली जाओ निरजी के स जब भी हम अपना शाधी का बात सुनते है न तो पापा का उदास चेहरा सामने आ जाता है पताने इतना सारा खर्चा केसे उठा पाएंगे आरे दीदी का है टेंशन लेरी हो हम एक देड लगत जोड रखें दे देंगे पापा को किसी लगड़ी को ठूस कर उसके वोकल कोड को डेमेज किया गया गया पाइवेट पार्स को डेमेज किया गया और वह एहवान यही नहीं दुके उसके सर पर किसी भारी पत्थर से वार्किया गया जिससे उसके मौत है मात का वाक्त तकरीबन साथ बज़े और धाई बज़े के करीब कुसम ने बहन शीतल को फोन करके बताया था कि उसकी स्कूटी खराब हो गई हाँ शीतल लीदी वो हमारी स्कूटी खराब हो गई है मतल लड़की ने तकरीबन पांच गांटे टॉर्चर साथ सर कुसम के नाखोरे में रेपिस्ट के स्किन के ट्रेशिज मिलें और भी चौकाने वाले पॉइंट्स है सर इस रिपोर्ट में सर कुसम बन प्रेगनेंट थी लेकर उसके बॉइफरेंड का कोई नामो निशान नी और हमें तो यह भी नहीं पता है कि उसका भाई बबलू काहाँ खाया है और सबसे हरान की बात यह है कि पहली पोस्टमॉटम रिपोर्ट में यह सब मैंशन क्यों नहीं था इस एरर के इंक्वारी करनी होगे सब इंस्पेक्टर राजेश्वर को सस्पेंड कर दिया गया नहीं पोस्टमॉटम रिपोर्ट ने इस केस का रुख मोड कर रख दिया था सवाल यह भी था कि क्या बबलू इसमें इंवाल्ड था और वो अब तक गायद क्यों था पुलिस ने क्राइम सीन के एक किलोमेटर के रेडियस में फिर से चानबीन शुरू करवा दी और अब बारी थी कुस्म के माता-पिता के सच जानने की बोली क्या आप लोगों को पता था कि कुस्म प्रेगनेंट थी सर बब बबलू पर भी अजीव लगा उसे बहुत गुसा आया होगा जब उसे यह पता चला होगा कि इसकी बहन प्रेगनेंट है बबलू काहा है बस कीजी सर बस कीजी आपने अपनी बेटी कोई है उसके भाई के लिए परिसान है अर आपको छोगोने जा रहे है अर्व परिसान है आमाइड शर बबलू मिल गया लेकिन वो जिन्दा नहीं है उसका भी मुदर हो गया शर लाज के पास कुसूम की स्कूटी और बबलू की बैग मिली है सबको जाडियों से पूरी तरा से छुपाया गया था कुसम की स्कूटी ये सीरी में खराव हुई थी अजला बबलू कुसम के ढूंडता हुआ यहां तक आया था और कुसम की लाज यहां से एक किलमेटर दूर पाह मिली तो पहले बबलू को यहां मारा गया होगा और उसके बाद कुसम को किड्नाप किया गया हुआ तो क्रिमिनल्स ने बबलू की लाज को यहां पर दंब किया है शायद उनका मकसद कुसम के सस्पेट बबलू को बनाना रहा हुआ स्कूटी बाइक बबलू सब कुछ यहीं था राजेश्वर ने अगर ठीक से छाणबिन करवाई होती ना तो एक केस इतना ना उरुज़ता स्षितल ने अपनी स्टेटमेंट में कहा था कि बबलू का किसी से जगड़ा हुआ था और वो अपने दोस्तों वे साथ किसी को पीठने का प्लान भी बना रहा था चल आके मिल किसी को पीठने का प्लान बना है हो सकता है कि सब कुछ बबलू के किसी दुष्मन का खिया धर हो हो सकता है कुसम और बबलू के पूरे परिवार का दुष्मन हो या यह वो भी हो सकता है जिसने कुसम का प्रेंट किया जो भी है हमें हार एंगल पर नए सेरे से काम करना होगा, विना बाक्त गवा है बड़े को पॉस्पाटम के लिए भीजवा रेट सर्व सार सर नमन के कॉल रिकॉर्ड में एक विमल चौधरी नाम के लड़के का नमबर मिला है सर नमन और विमल दोनों का नमबर उस दिन फुलवारी शरीफ में एक्टिव था जहां पुसुम जाने वाली थी सर ये विमल लेकिन सर ये इस वक्त जेल में है जेल में जी सर इसने लोगडाउन प्रोटोकॉल का उलंगन किया था जब पुलिस वालों ने से पूछताज की तो ये उनसे बहस करने लगा पुलिस वालों ने से जेल में डाल दिये तो थोड़ी बहसां भी करते हैं इसके साथ हाँ पास का लगा था साभ हम किसी कुसों को नहीं जानते हैं वह ठाबवारी सरीप में अंकुष ने बुलाया था करनंंकुष विमल जल्दी से फुल्वारी शरीफ पहुंचो फुल्वारी शरीफ अरे लेकिन बात क्या है सब अंकुष बुला वहां एक लड़की को डराना धमकाना तो बस हम वहां पहुंच गए कि इसका फोन भी बंदा रहे हुथा नहीं का मर गई सब वहां वह लड़की आने वाली थी वहां नहीं तो हम दोनों चले गए कर दो तो भी थे लड़की कि मैं तो यह नहीं को रवा लड़की थी यहान साल Εख क्योंक़ भी, यह लड़की को तो नहीं सिता जिस लड़की का है कि आ रटने रेप किए तिसको पतल किया है तुम लगां को यह सब्सक्र आःप.... अमाउच भूलकी की नहींAB हुटु का को खून पूलकी की तो बिजक हमको आकुण मालूम नहींडु भूलकी को विवग खूदूल कहां मेल गई Agnes जाफ, हम पा मेरे किशम आख कुछ नहीं किया हम तु हर कर देती श कुछ प्यार कर देते fight तो जादा स्मार्ट बने की कोशिश मत करना, वो फुलवारी शरीफ नहीं पहुंची, तो तू अनिसा बात पहुंच गया, वहां पहुंच कर तो ने इसके भाई बबलु को मारा है, उसम के साथ गैंग रेप किया, फिर उसका मडर किया, अब बोले, और कौन-कौन शामिलता हमारे यकिन कीज हमने कुछ नहीं किया, हम तो बस उसे समझा रहा चाहते थे, कि वह हमें भूल जाए, तेरा अफिय अर्थन उसके साथ, हम, इसा प्रेगन पे तुमने किया था, लेकिन हम रे सोचा नहीं था, कि कुसुम प्रेगनेंट हो जाएगे, अंकुष, एक स्थमेंट हो गए है, सिर्ष बएर बूर जाया है, हम हमारे करवालों ने अर्ष ने नारी रिश्टर रिच्टर के साथ तैय कर दिया, वैसे दिखने में कुसुम जादा ची थी, लेकि अरिया पने एक लौत पैसा उसके पास, ते लिए कुसम को रासे शटा ढ़ा और उसके ररा णार नमन हमारे वास्टल में था हमने तब इसका सिम रख लिया था जो ये नमन भी तोजे वचा रहा था ये भी शामिलेस में हमने कुछ नहीं कहसे रवारा यचिन कीचे सर रवारा यचिन कीचे तबीकर यचिन अब रो क्यों रहो हम्रा बच्चा बहुत बिमार है हम अपने गाव असन सोल जा रहे है मालिक अरे बाप रहे हितनी दूर और वो भी पैदल देखा इस मामारी ने ने सबका हालत खराब कर दिया है अरे तुम ढरो मत हम गरीबो को खाला पिना बाट रहे हैं वारे बच्चे को अच्छे डॉप्टर को दिखा दे ने अरे ने आई ने आप कहीं तकलीक पुछाएगा हम चले जाएगे अरे इसमें तकलीक फ्रेदेग का दीजे इजे बच्चे को आपटे देजे अघे अरे दी अभई, आपार बच्चो को दीजिए, चोड़े.. चोड़े आपे.. जिंटू, गाड़ी चलाए बच्चा.. जा आए.. अउच्छ बच्च बच्चे.. ले.. आपिए! आमको जो रजेती है! आमने बच्चे! चोले जेती है! इसे कहते M.O. मोडल सॉपरेंडी अब पुलीस को यही लगेगा कि यह क्राइम भी उस लड़की कुसुन के खिलर नहीं किया है साला सीखो भे हमसे कुछ अरे जल्दी चलो अब यहां से और कुछ दिनों तक अंडर्गराउंड हो जाओ यह M.O. M.O. कुछ बात में देखेंगे सार अंकुष को बहुत तोड़ा नमन और विमल दोनों को दुबारा सरीमान के लिए लेकिन सार कोई कुछ नहीं उगल रहा है यह अंकुष, नमन और विमल इन तीनों को डियने को कुछ उनके नेल्स में जो स्किन ट्रेशिस मिले थे उनसे मैश करो, सार अलो अगर तुम दुनों इस जुगाड में हो कि कुछ माल मेटरल मिल जाएगा तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला अरे बीरोजगार है हम, कुछ नहीं है हमारे पास हाँ भाया, लेकिन एक बार पॉकेट में हाथ तो डाली है क्या पता, कुछ मिल जाए अरे का है रक्षा बंदन के दिन हमारी इज़त निकाल रही हो देखो न, ये देखो, ये देखो, हमारे पॉकेट में कुछ नहीं ये कहां से आगया भाया, ये पक्का कुसुम ने रखे होंगे हाँ भाया, लेकिन आप से वापिस लेने के लिए नहीं ये आप ही के रक्षा बंदन के दिन बेहन से गिफ नहीं ले सकता रख लिजे ना भाया और वैसे भी, कौनसे डॉक्टर ने काया कि रक्षा बंदन पे भाई को ये बेहन को गिफ देना है तिरू का बुरा नहीं था हमारा बबलू असी बेरुजगारी ने उसका जपर कड़बा कर देना सर, कुसुम की लाश भी हमें इसी तरह मिली थी ऐसी खून से सनावा पत्थर और ये लुकडी कटकुड़ा इस पर लाश के पास है सर, किलकुल वैसा ही नजारा है सर, हो सकता है कि इसे भी कुसुम के गातलों नहीं वारा हूँ को सकता है इसके हाथ पैर उस रसी से बांदे गया कुसुम के हाथ पैर पे भी इसी तरह की निशान थे कुसुम की बाड़ी के पास को रसी मिली थी? नई सर, को रसी नहीं मिली थी आसपास चेक करो, सब जगा चेक करो सब! देजिए बच्चे बहुमें देजिए अरे देजिए ना थोड़ा पुन्य हमें भी कमाने देजिए सब! सब! सब्सक्राइब सब्सक्राइब सर, यह मुबाईल भी मिला यहां पर आँ करो देखो किसका सर, चेक किए, अन नी हो रहा है शायद बैटरी ड़ड़ है चारज कर बाओ, देखा किसका सर मुइन! वहां वह आरत की लाश और यह चुटा बच्चा यह इन दोनों का पस में कितालोग तो नहीं, आमें, हो सकता है यह बच्चा उसी आरत का हो, उस आरत के साथ कुछ गलत हुआ हो, और छीना जवटी में, उसका यह बच्चा यहां पर गर गया हो, और मॉबाइल भी गिरा हो, ए सब्सक्राइब भी आरत का है, जो एक माइगरेंट लेगा है, यह उसके घरवालों से बात हुई है, वो अपने बच्चे के साथ पैदा लासन सोल के लिए निखली थी, मतलो बच्चा उसी आरत का था, हैंने कुछ नहांत के लिए बलो, सर, मेरी पोस्पाटम डॉक्टर से बात है, उस लड़की के साथ भी ग्यांगरेफ था, यानि उस मजूर औरत निलं को पहले मारा गया, फिर पत्थर से उसका सर कोचल कर उसका चेहरा बिगाड़ा दे, सर मैंने क्राइम वाले दिन की हाईवे एरिया की सेसीडी वह जिए अब आरगट रच्टो को दीजिए चोड़े चोड़े लागए चिंडु गाड़ी चलाओ वे अब अब लगए अब लागए वर सर्थ क्राइम से जो रस्ची मेली थी मैंने उसके वारे में पता था वैसी रस्ची बेंद के फरनीचर को बानने काम आती है और बेंद क में इस सिवलर कार और मुजरिम को ढूना है तो हमें दानापुर में ढूना होगा लेकिन सर लॉक्डॉन की वज़ा से सारे फरनीचर के कार खाने बंद है वहां पर पूस्ताश नहीं की जा सकती एक आईडिया है काम मश्किल जरूर है पर नामुम्किन नहीं है क्रोना वाय है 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 अरे साम आप टेने जी है आप तो शाणि नेगर में रहते हैं तरिया दानापुर में हमारा अपना धर है वह हम प्लान किये थे कि अरे रिटार्मेंट के बाद यहीं हां कर एंगे इसले ही हाग गई लेकिन साभी पीपीट थे तृश अरे हरेश कैसे हो तो साब ये कोरोना ड्यूटी में ये थर्मल स्क्रीनिंग का ड्यूटी भी पुलिस को ही दे दी है क्या सरकार? पुलिस को पक्का हमारे बारे में सब कुछ पता चलता है अरे वो इंस्पेक्टर मिला था पापा को कह रहा था कि हाईवे वाले कान में किसी सिल्वर कलर की गाड़ी का इस्तमाल हुआ है आज एक खबर सुनकर देल धेल गया है एक मज़दूर लड़की पांच सो किलो मेटर पैदल चलकर अपने गाहों जा रही थी बेंद के रस्य से बांध कर उसको अगवा कर लिया बलतकार किये फिर मार कर प्हेंग दिये कुछ है वाल और देखीगा पापा इस बाल भी कोई पकड़ा नहीं जाएगा पुलीस के बस की बात ही नहीं है यह इंस्पेक्टर साब मिले थे आज हमको और हमको लगता है कि वो जानते हैं कौन लोग है इस कान के पीछे कोई सिल्वर रंग की गाड़ी को ढूंड रहे हैं लेकिन हमने तो हमारी सिल्वर गाड़ी का नंबर प्लेट ही गलत लगवाए थे हम फिर कैसे पता चल गया देखो पुरानी बातों को छोड़ो अब सोचो आगे क्या करना है यार हैं आए तद alors साब हमानते कि हमने उसी मज़दूर ऑता का ओर मारें इसे मोरे में लिकें साब अपने कुसूम के साँछ कुछ भी रही किया साबसच कहरें हूं आजज़कों ।ड़ सॉब अपताम हम उसको नहीं मारें अपिस का रेप किये सॉण आगे बो लाई भाईया आप जा रही थी भाईया वो फुल्वारी शरीख न हमारी एक कलीग रखिया न तुम हमसे अब एक नहीं सुनेंगे बहुत हो गया तेरा अवाज नीचे करके बात कीजिये तेरी आवाज सब उपर नीचे कर देंगे हम बहुत पर लग गया थेरे न यह यह थे लड़ यह थे हम सबद्दाने का अवाज सबस्क्राइब इसका बाई मर गया तो हम उस लड़की को कंट्रोल करने के लिए बांदी और गाड़ी में ढाल दिये ऐ साथ और उस लड़के की लाश को को वज़ ज़स्टी और वही को भाईप ठीकाने लगा दिए थेर हए वन पहले सोचे के उस लड़की को भी मार ही देते हैं लेकिन साइब हम को मजा करना था तो हम थोड़ा दूर चले गए साइब हम सोचे के वो खुदे ही तरफ तरफ के मर जाएगी लॉक्डाउन में उसे कौन देखता था उस उमको पत्थर से नहीं मारे था सर उस मजदूर औरत को ज़रूर पत्थर मार के उसका चैड़ा बिगाड़ा था सर हम लोग में साइब हम यह सोचे ते कि कि आप लोगों को यही लगएगा कि कुसुम के इकातिल ने उसे मारा होगा लेकिन साइब हम कासम से कहरे रहे हमने कुसुम के साथ कुछ भी नहीं किया ऐसाभ हमने तो उसको जिन्दा चोड़ दिये थे भाई पर जबकि कुसुम का मटर साथ बजे के आसपास हुआ है असर मैंने कन्फर्म किया है कि चिंटू के दोनों जोड, आलोक और सनी वो दोनों भी शाम को साथ बजे अपने घर पहुंच गये थे अपर कुसम को इसमें मौना हुआ पापा, मुम्मी, खाना चले रामना जी, चलते हैं मन्टू, वह मन्टू जिसके साथ आप उस दिन कुसम को ढूडने गए तोस मन्टू ने हमें कुछ पताया हमारी समझ में कुछ नहीं आ रहता सहाब जब हमें पता चला कि कुसम शादी से पैली पेट से है अंकुष, एक प्रॉब्लम हो गी है हम प्रेगनेंट हो गए है हमारे प्याटलो की जबीन निकल गए हमने किसी से कुछ नहीं बोला सिवाइबब लुके हमने फकल ना भी नी की थी कुसम हमारा भू काला कर देगी तो आप का करेंगे आप द्रितराश की तरह आप जाएंगे या गांदारी की तरह अपने आखों पर पट्टी बांध लेंगे नहीं! हम यह बटाश नहीं करेंगे बबलू से मिलने का वज़ा मत पूछा कर, समझा? चला के मिल, किसे को पीठने का प्लान बना है हमने कहने पर बबलू ने पहले ही प्लान बना लिया था उस रोज कुसुम जब सहीली से चारजर का बाह ना करके निकली तो हम समझ के यह उसी लड़के से मिलने जा रही है अमने पीछे से बबलू को उसके पीछे लगा लेकिन उसके पाप बबलू का कुछ अता पता नहीं चल रहा था हम अंटू के साथ उसे खोजने गए बबलू तो नहीं दिखा लेकिन कुसुम अरे काथ बोलना है तुमको तुम्हरा अच्छा है अभी अमरे खानदान को अशुद कर देगी नहीं करने देंगा अशुद हमने मंटू सिविंती कि और इतना ही बुला कि उसका रेप था समाज उसे नहीं अपनाता कैसे बापा बेटा अगर कैसा भी हो तो चलेगा अब बेटी वो बेटी जिसे किसी ने धोगे से गरबती बना दिया वो अशुद हो गए अशुद वो नहीं अशुद तुम जैसे लोगों की सोच है हर इंसान के दो चहरे होते हैं एक अच्छा एक बुरा उस इंसान को कौन से चहरे ने जकड रखा है यह हम नहीं जानते और धोखा खा जाते हैं इस केस में कुसम अंकुष को अच्छा समझ रही थी जो बुरा निकला कुसम का भाई बबलू और उसका अपना पिता रामनाथ वो सब के चहरे से धोखा खा गई और वो तीन दरिंदे जिन्होंने दो महिलाओं की जिंदगी बरबाद की थी उनके वी दो चहरे थी अपने परिवार की महिलाओं के सामने एक अच्छे इंसान का चहरा लेकिन वही चहरा दूसरी महिलाओं को देखते ही बदल जाता था हैवान बन जाता था अब मैं आनूप सोनी आपसे विदा लेता हूं फिर मुलाकात होगी ग्राइम पिट्रोल सथर्क में एक और नई केस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें सतर्क रहें सुरक्षित रहें और देखते रहें क्राइं पेट्रोल सथर्क जैहिल